नमस्कार दोस्तों, Women's IPL 2023 में स्टार बल्लेबाज स्मृति मंधाना की कप्तानी में RCB यानी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को भले ही सबसे मजबूत टीम माना जा रहा था, लेकिन Women's IPL में अपनी शुरुआती चार मैचों में हार के साथ RCB की टीम फाइनल के दौड़ से बाहर हो चुकी है। जी हाँ, Women's IPL में भी ठीक वैसा ही हो रहा है जैसे कि Men's IPL में RCB के साथ होता रहा है। जबकि देखा जाए तो RCB की दोनों टीमों में एक से बढ़कर एक दिग्गज गेंदबाज और बल्लेबाज हैं। RCB की मेंस टीम में Virat Kohli, AB de Villiers और Chris Gayle जैसे दिग्गज बल्लेबाज होने के बावजूद आईपीएल इतिहास में RCB एक बार भी चैंपियन नहीं बनी। अब तो RCB के फैंस यहां तक मांग करने लगे हैं कि Women's IPL के साथ साथ Men's IPL से भी RCB की टीम को हमेशा के लिए बाहर कर देना चाहिए। दोस्तों, RCB की मेंस और वीमेंस टीम को आप क्या सुझाव देना चाहेंगे, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। अब आते हैं RCB और यूपी वॉरियर्स के बीच खेले गए मैच पर। तो RCB के कप्तान स्मृति मंधाना ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला इस उम्मीद में की कि शायद आज उनके बल्ले की खामोशी टूट जाए, लेकिन एक बार फिर स्मृति मंधाना मात्र चार रन के निजी स्कोर पर आउट होकर पवेलियन लौट गई। हालांकि इसके बाद सोफी डिवाइन और एलिस पेरी ने अच्छी बल्लेबाजी की। सोफी डिवाइन 24 गेंद पर 36 रन बनाकर आउट हुई, जबकि एलिस पेरी बावन रनों की अर्धशतकीय पारी खेलकर दीप्ति शर्मा का शिकार बनी। सोफी डिवाइन और एलिस पेरी के आउट होने के बाद RCB की पूरी टीम 20 ओवर भी नहीं खेल सकी और पूरी टीम मात्र 19.3 ओवर में 138 रन पर सिमट गई। वहीं दूसरी तरफ यूपी वॉरियर्स की तरफ से बतौर सलामी बल्लेबाज पारी की शुरुआत करने आई एलिसा हेली ने RCB के गेंदबाजों की ऐसी धुनाई करी कि RCB के कप्तान स्मृति मंधाना इस मैच को कभी याद नहीं करना चाहेंगी। जी हां, आपको बता दें कि देविका वैद्या और एलिसा हेली ने सिर्फ तूफानी बल्लेबाजी ही नहीं की, बल्कि बिना कोई विकेट गंवाए RCB की टीम को 10 विकेट से हराकर Women's IPL में इतिहास रच दिया है। देविका वैद्या के बारे में कुछ फैंस यह दावा कर रहे हैं कि एक ओवर में छह छक्के लगाने का विश्व रिकॉर्ड बना सकती है।